साइकोलोजिस का पेशन एक छोटा सा लटका अचानक से गायब हो जाता है अब उसे लगता है कि वो उसी के घर में है पर इसके बीचे बहुत सारे सिक्रेट्स थे आज के हमारी मुवी थ्रिल एन मिस्ट्री से भरी हुई है इसका नाम है 16 जो 2016 के एक हॉलिवर्ड साइकोलोज स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होने पर हम देखते हैं मैरी और उसके हजबन यह दोनों डिसकस कर रहे थे एक्चुल में अपने बैट्टी स्टीफन को बढ़ाई के लिए कई दूर भेजने वाले हैं यह अभे भी सोच रहे हैं मैरी को लग रहा था यह शायद ही गल लगता है स्टीफन के जाने के बाद मेरी लेक के बास बैटकर उसके बजपन की सब विडियोस देखती है उसकी याद आ रही थी स्टीफन गाड़ी में अपने फादर पर बहुत गुस्सा हो गया वो कहता है तुम ही यह सब चाहते हो मदर कभी भी ऐसा बोलेगी नहीं किसमें टेथ हो गई स्टीफन पूरी तरीके से पारलाइस दो चुका है अब थोड़े मंद्स गुजर गए पस स्टीफन में कोई भी सुधार नहीं हुआ उसका सारा खया यह मैरी को ही रखना पड़ता है वो से खुद अपने हाद से खाना खिलाती है उसका सब कुछ उसे ह करना पड़ता है टीवी पर हम नोटिस करते हैं कि हाँ बड़ा सा स्टॉस टॉम आने वाला है मैरी एक साइकलोजिस थी उसका एक चोटा सा लट का जिसका नामे टॉम ये एक पेशन्ट था एक्चुल में टॉम के पैरेंट्स नहीं थे वो फॉस्टर होम में रहा करता है उ उसने स्कूल में कुछ बच्चों को मारा और उसका ट्रांसपर होने वाला है मैरी कहती है कि मेरे साथ अगर वो और थोड़े टाइम तक ठेरेपी करता रहा तो शाहिद हम प्रोग्रेस कर सकते है मैरी अपने हर पेशन्ट को हेल्प करना चाहती थी गवर्मेंट के ऑफिसर पेशन्ट को अकेले मैनेज नहीं कर सकती अब उसे एक केर हाउस में रखने वाली है यहां बातों बातों में पदा चला कि एक्चुल में स्टीफन को कहीं दूर भेजने का प्लान यह मैरी का ही था वहीं की टाइम पर उसकी मदर और साथ नहीं हो सकती थी उसे बहुत ही और अब वो बहुत ही जादा दूर चला गया है इस हालत से वापस नहीं आ सकता रात में जब वो स्टीफन को बात देती है तो पानी में डुपा कर उसने उसे मारने की कोशिश की पर यह सिर्फ उसका एक ड्रीम था वो इस ड्रीम से उठी उसे बाहर कुछ आवाज आ रही वो टॉम को घर में लेकर जाती है वो गवर्मेंट ओफिसर को उसने कॉल कर दिया टॉम फेस सिस्टम में जाना नहीं जाता था तो यहां से बाहर भाग गया मैरी ने उसे ढूणने की बहुत कोशिश की पर ढूण नहीं पाई अगली सुबह उसके घर पर पुलिस आये वो क जल्दी से भाग कर घर में आ रहे थी तब एक हाथ ने तरवाजब बन होने से रोक लिया यहाथ वीलचर पर स्टिफन का था यह भी उसका एक सपना ही है यह सब की पीचे का रिजन आपको आगे पता चलेगा निजडे मैरी अपने और एक पेशन को ठीट कर रहे थी वो भी टॉम के बारे में बात करता है क्याता है अब तो उसकी डेथ हो गई होगी बाहर मैरी इस पेशन के फादर से मिले फादर का नाम था डग डग ने का यहाँ बड़ा स्टॉम आने वाला है तुम्हें आ रहना नहीं चाहिए मैरी ने का मेरा सन पैरलाइस्ट है तुम्हें यह ही रहना पड़ेगा डग मैरी को डेट के लिए पूछता है मैरी ने कहा कि अभी अभी मेरे हस्बन की डेट हुई है यह सुनकर डग को बहुत बुरा लगा वह यहाँ उस पर गुस्सा हो गई थी आज रात मेरी ने टॉम को अपने बेडरूम में देखा उसके पास आकर उसे शान रहने के लिए कहता है वो आज रात रिलाइस करती है कि यह सिर्फ एक ड्रीम था वो इन ड्रीम से बहुत ही ज़्यादा डिस्टरब हो गई वो अपने तेरविस को कॉल करती है कहती है वो सब कुछ बहुत ही रियल लग रहा था तेरविस कहता है आज कल तुम बहुत ही ये तुम imagine कर सकती हो तुमने मुझसे पहले बात की थी जैसे स्टीफन बड़ा हो रहा है तो तुम्हें लगता है तुम उसे खोई रही हो शायद उसी के बच्पन का रोप तुम्हारे सपने में आता है मैरे भी इन सब बातों को जाने देती है साइकलोजिस ने उसे एडवाईस किया कि तुम अपने बलड टेस्ट करवा लो उसके बलड लेने के लिए फिर एक लेड़ी आई उससे कहती है तुम्हारा बलड प्रेशर बहुत ही हाई है शायद उसकी हेल्थ यही रिज़ान है वो सब कुछ देख रही है बात में उसकी असिस्टन उसे मिलने के लिए आई असिस्टन गहती है कि सूपर शॉप में मैं डग से मिली थी उसने तुमसे जो भी बात की तो इसके लिए उसे बुरा लग रहा था मैरी कहती कि मेरी ही गलती थी मैं उस पर चीड गई थी वो उसने फिर डग को कॉल किया रात में डिनर करते हैं यह दोनों डिसकस करते हैं कि जिस तरीके से बच्चे बड़े होते हैं तो लगता है कि वो अलगी परसन है यहां में पता चलता है यह मैरी एक्चुली स्टीफन की स्टेप मदर है वो बहुत ही छोटा था तो उसकी मदर की डेथ हो गई थी बच्पन से मैरी ने उसे बड़ा किया है वो जब आधी रात में उठी तो उसे स्टीफन कई भी मिल नहीं रहा था लॉंडरी के होल से कुछ आवाज आता है तो उसे देखती है तो उसमें से एक हाथ उसे पगड़ लेता है वो अपने आपको छुड़ाने की बहुत कोशिश करती है और यही करते-करते सो गई थी सुबह उसे लगा इशायद यह सब उसका सबना था स्टीफन अपने बेड में है वो जब उसके पास आई तो उसके गाल पर कुछ माक्स है तो और भी ज़्यादा डिस्चरब हो जाती है साइकलोजिस ने कहा तुमारे रिपोर्ट आने दो फिर हम बात करेंगे टीवी पर निउज आती है कि टॉम की डेथ हो चुकी है उसे बहुत बुरा लगा रात में अपने वेस्टमेंट में कुछ चीज़े जब वो रख रही थी तो उपर डग आ गया उसे कहता है आज रहा स्टॉम आने वाला है एकर तुम चाहो तो मेरे साथ चल सकती हो मैरी उसे मना कर देती है डग ने कहा कि टॉम की डेथ नहीं हुई उन्हें जो लड़का मिला था वो कोई और था मैरी को सुनकर अच्छा लगा स्टॉम के लिए सब को जो रेडी कर रही थी तो डग को यहां से जाने के लिए गहती है रात में अपने तेरेविस्ट से फेसे उसने बात कि तेरेविस्ट उस पर बहुत ही गुसा था वो कहता है तुम तुमारे मेडिसेन को मिक्स कर रही हो अगर तुम्हें नीन की गोलियों की जरूरत थी तुम मुझे बता देती स्टीफन की गोलिया लेने की क्या जरूरत थी तुमने अपनी और स्टीफन दोनों की जान खत्रे में डाली मैरी ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था अब वो इसके बारे में बात नहीं करना चाहती थी और वहाँ से चली जाती है उससे उसका वीडियो कॉल आन रहे गया है बेस्मेंट से उससे कुछ आवाज आए ये वो देखने के लिए गए तुसके पीछे टॉम था तब पीछे से स्टीफन आकर उसे बेहोश कर देता है साइकोलोजिस ने स्काइप पर नोटिस किया कि स्टीफन घर में खूम रहा है तो देखकर डर जाता है अब स्टीफन ने डारेकली मैरी को बान दिया है वो भुशती कि तुमें कर कर रहे हो स्टीफन कहता है जिस तरीके से तुम मेरा ख्याल रखती थी अब वैसे मैं तुमारा ख्याल रखूँगा मैरी भुशती है क्या है मेरा सब सबना है स्टीफन कहता है कि नहीं एक्सिडन की बाद मैं मूँ नहीं करना चाहता था तुम सब लोगो को लगा कि मैं पैरलाइस्ट हो चुका हूँ मैंने फिर वैसा ही नाटक किया सब कुछ परफेक्ट था पर तभी टॉम आ गया उसके लिए तुम मुझे दूर भेजना चाहती थी मैं उसे घर में रहने नहीं दे सकता मैरी कहती कि क्या तुमने उसे मार डाला स्टीफन कहता है कि उस जिन्दा है पर तुम हमेशा मैरे आलावा किसी और कोई प्रायरिटी देती हो इस सब का मतलब है मैरी जो भी रात में देख रही थी उसके घर में टॉम है ये सब सच था स्टीफन से बच कर वो घर में छुप रहा था बेस्मेंट में एक डनल है इसके बाद लॉंडरी रखने के लिए जगा है ऐसे करते करते घर में उचुपता रहता है अब स्टीफन टॉम को मार डालेगा यानि क्यों मैरी के साथ अकेला रह सकता है साइकोलोजिस स्टीफन को देखकर डारेक्ली अब मेरी के घर आ रहा था उसने पुलिस को भी कॉल कर दिया स्टीफन टॉम को मारने के लिए जला गया और मेरी के हाथ बंदे हुए थे उसने बहुट ट्राय किया और अबने आपको छुडा लिया स्टीफन मैरी को गोलिया देता था तो इसी वाचे से रात में भेजुश हो जाती थी उसे अज़ीब से सबने आते थे मैरी बेस्मेंट में आई स्टीफन ने टॉम को बाण दिया है और उसे मारने के लिए अब वो रेडी हो रहा था मैरी कहती है कि बिले से साथ कुछ भी मत करो स्टीफन कहता है मुझे तुम टॉम के साथ रिप्लेस कर रही हो मैसा होने नहीं दे सकता मैरी उसे समझाती है तुमारे साथ जो भी हुआ वो सिर्फ एक एक एकसिटन था स्टीफन कहता है कि वो कोई भी एकसिटन नहीं था मैं तुम से दूर ना जाओ इसलिए मैं कुछ भी कर सकता था उसे लगता है उसने जान बुश कर अपने फादर को मार दिया एकसिटन के बाद उसे मिंटल प्रॉलम आ चुका है मैरी जोर से स्टीफन को मारती है टॉम को लेकर बेस्मेंट बन करकर उपर आके टॉम बहुत ही डर चुका था तो क्लोजेट में छुप जाता है मैरी बाहर जाकर ऐसा दिखा दिया जैसे वो भाग चुकी है पर वो फिल से घर में अंदर आ गई स्टीफन ने बेस्मेंट का दर्वाजा तोड़ दिया पूरे घर में उन्हें ढूण रहा था उसने बाहर जाकर देखा तो मैरी के स्टेप्स उसे दिखे पर वो बहुत स्मार्ट है वो समझ गया मैरी अभी भी घर में ही है वो हर जगा पर ढूण रहा था तब इस साइकोलोजिस्ट वहाँ पर पहुच जाता है अचानक से स्टीफन उसके सामने आकर चाकु से उस पर वार कर देता है वो गहता है तुमने उसे कहा था यह मुझे दूर भीजना है वो मुझे प्यार करती है हम दोनों को कोई भी जुदा नहीं कर सकता तो इसके पास स्टीफन सारे घर को लॉक कर रहा था वो ओपर खिड़ क्या बन करने के लिए गया तब इक मैरी बहार जाकर देखती है तो डग की बॉड़ी पड़ी हुई है डग मैरी को डेट कर रहा था स्टीफन को अच्छा नहीं लगा तो इसी वज़े से उसने उसे भी मार डाला मैरी ने साइकोलोजिस को जखमी देखा साइकोलोजिस कहता है उसे जो भी लगता है इसे तुम हाक हो इसे से उसे तुम कंट्रोल कर सकते हो जल्दी से मैरी टॉम को किचन मे लेकर जाती है वहाँ की विंडो से उसे बाहर निकाल दिया जल्दी से स्टीफन वहाँ पर पहुँच गया वो टॉम को मारने माला था मैरी उसे रोक लेती है कहती है अब वो दूर चला जा चुका है अब सिर्फ हम दोनों ही रहेंगे हमेशा के लिए वो मैरी को भी हड करता तब टॉम ने एक distraction क्रियेट किया मैरी एक पैन से स्टीफन को घायल कर देती है टॉम और मैरी फिर जल्दी से इस घर से बाहर निकल गए स्टीफन अभी भी होश में था तो उनकी पीछे भागता है ये भागते भागते लेक की बोट के पास जा रहे थे मैरी पीछे थी तो स्टीफन उस वर वार कर देता है टॉम को मारने के लिए वो आगे चला गया वो टॉम को पानी में डुबा रहा था भागते भागते मैरी टॉम को बचाने के लिए आई स्टीफन का ये हैमर लेकर उसे वो मार डालती है मैरी तो स्टीफन को उसके एक्सिडन में लॉस्ट कर चुगी थी जो स्टीफन लोट कर आया वो स्टेबल नहीं था वो टॉम को मार डालता तो उसके पास और कोई भी option नहीं था हम देखते हैं मूवी में कुछ time गुजर चुका है महरी टॉम को officially adopt कर लेती है यह दूना अलग city में चले गए टॉम उसके साथ खुश था इसी तरीके से यह मूवी end हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा वे बहुत सारी मूवीस लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा कमवीर से मिलेंगे और एक निमों के साथ तो तक लिए थांक्यू और आप अपने आपका खैल रखे